नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 10 जून 2022। देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करने वाले हैं। फर्स्ट आर्टिकल है, एक मेल सेक्स हार्मोन होता है जिसका नाम है टेस्टोस्टेरोन। ठीक है, टेस्टोस्टेरोन की डेफिशिएंसी मतलब कमी की वजह से एक बीमारी हो जाती है, कॉम्प्लिकेशन आती है जिसको बोला जाता है हाइपोगोनाडिज्म। ठीक है, ये हाइपोगोनाडिज्म जो होता है एक तरीके से एक मेल जो इंडिविजुअल होता है उसमें प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती है, जैसे कि आ, मतलब फिजिकली वो प्रॉब्लम फेस करने शुरू कर दे, जैसे सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग का सामना, इसके अलावा बोन कच्ची मतलब वीक होने लग जाती हैं, मसल्स में पेन होना, क्वालिटी ऑफ लाइफ है वो रिड्यूस हो जाती है। रिस्क फैक्टर आ जाते हैं क्या, एजिंग होना, मतलब उम्र जो है वो बढ़ती चली जाती है, तब ये प्रॉब्लम और ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करती है। ओबेसिटी जैसी प्रॉब्लम आ जाती है और डायबिटिक भी हो सकता है इंडिविजुअल। तो ऐसे में ये जो टेस्टोस्टेरोन है इसका रिप्लेसमेंट के ऑप्शन के लिए काम की आ, ये रिसर्च पेपर एक पब्लिश हुआ है जिसमें बताया गया है कि टेस्टोस्टेरोन को अगर रिप्लेस कर दिया जाए, रिप्ले, रिप्लेसमेंट थेरेपी ऑफ टेस्टोस्टेरोन के अंडर में अगर जो भी इंडिविजुअल मतलब हाइपोगोनाडिज्म से ग्रसित है, पीड़ित है, बीमार है, उसको इस ट्रीटमेंट के थ्रू जाने में कोई प्रॉब्लम आनी नहीं चाहिए। क्योंकि पहले ये बताया जा रहा था कि कार्डियोवैस्कुलर मतलब हार्ट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो सकती है, हार्ट अटैक आ सकता है, ब्रेन स्ट्रोक आ सकता है। तो बोले ये प्रॉब्लम्स अभी स्टडी की गई है लगभग चौंतीस सौ पेशेंट्स पे, तो बोला कम चांसेस देखने को मिल रहे हैं। तो एक तो ये ध्यान रखना है, टेस्टोस्टेरोन मेल सेक्स हार्मोन होता है, इसकी कमी की वजह से जो बीमारी है, कंडीशन जो बन जाती है बॉडी में, that is known as hypogonadism. ठीक है, और उसमें क्या क्या सिम्टम्स होते हैं वो हमने देख लिए। ठीक है, इसके अलावा देखो टेस्टोस्टेरोन रिप्लेसमेंट के अलावा एक थेरेपी और अवेलेबल है जिसको बोलते हैं प्लेसिबो। ठीक है, तो बोला प्लेसिबो से भी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिला है किसका, टेस्टोस्टेरोन रिप्लेसमेंट की अगर बात की जाए तो। ठीक है, तो ये हार्मोनल्स मतलब हार्मोनल कॉम्पोजिशन की बात करें तो उसके बारे में एक बार आपको पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, ह्यूमन बॉडी के बारे में जो हमारी बेसिक साइंस का जो पार्ट है उसमें आपको पता पड़ेगा। नाइन्थ और टेंथ की जो एन सी ई आर टी की बुक है, एट्थ और टेंथ की, उसमें आपको ये हार्मोन्स के बारे में पूरे डिटेल पता पड़ जाएगी, पढ़ लेना एक बार। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट है Fast Radio Burst. देखो फास्ट तो स्पीड हो गई, रेडियो का मतलब रेडियो वेव्स की हम बात करें, बर्स्ट का मतलब कुछ ब्लास्ट का होना। बेसिकली अभी एक पेपर पब्लिश हुआ है, ठीक है, नेचर में, ठीक है, पेपर पब्लिश्ड इन नेचर, जिसमें एस्ट्रोनॉमर्स का ये कहना है कि fast burst, fast radio burst अभी डिटेक्ट किए गए हैं। अब अब डिटेक्शन तो पहले से हुआ, पर अब की बार थोड़ा सा बिहेवियर डिफरेंट मिला है Fast Radio Burst का। अब एफ आर बीज होते क्या है वो देखो, ये ब्राइट फ्लैश लाइट होती है जो कि बहुत ही कम मिली सेकेंड्स के लिए अपीयर होती है, फिर बाद में गायब हो जाती है, ठीक है। ये आपको यूनिवर्स में अपीयर होती है ये, ठीक है। अब देखो पहली एफ आर बी कब डिस्कवर हुई थी? 2007 में। तब से लेकर जून 2021 तक लगभग 140 Fast Radio Bursts detect किए जा चुके हैं। और ये डेटा कहाँ से मिला है? जो मैसाचुसेट इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, एम आई टी, वहाँ की वेबसाइट से, ठीक है। एफ आर बीज़ की अगर बात करें, इसमें क्या होता है, ये रेडियो सिग्नल्स हैं, रेडियो वेव्स हैं, वो एमिट की जा एमिट होती हैं और एक बर्स्ट होता है, ब्लास्ट टाइप होता है जिससे, ठीक है जी। अब इसमें क्या होता है, बर्स्ट जब हो रहा होता है तब तो देखो रेडियो वेव्स हैं वो हाई इंटेंसिटी की रिलीज होंगी, और बर्स्ट हो गया और नेक्स्ट बर्स्ट होने वाला हो उसके बीच का जो टाइम है, ट्रांजिशन पीरियड, वह उस टाइम पर वीकर रेडियो वेव्स हैं वो ट्रांसमिट होती हैं। अब देखो इन्हीं रेडियो वेव्स को डिटेक्ट किया जा सकता है और लोकलाइजेशन का आइडिया किया जा सकता है कि भाई कहाँ पर लोकेटेड है जो ये एफ आर बीज़ है वो। तो अभी देखा जाए तो F R B one nine zero five two zero B, इसकी लोकेशन जो है उसके बारे में आइडिया लगाया गया है कि कोई ड्वार्फ होस्ट गैलेक्सी है, मतलब गैलेक्सी है जिसकी साइज़ थोड़ी छोटी है, ठीक है, और यूँ लगता है जैसे कि उस गैलेक्सी के सेंटर में कोई स्टार फॉर्मेशन process चल रहा है और उस स्टार, स्टार जैसे हमारे आ, मतलब प्लेनेट की बात करें, अब सॉरी हमारे जो सोलर सिस्टम है इसमें स्टार है सन और हमारी गैलेक्सी जो मिल्की वे है, ऐसे सोलर सिस्टम मिलकर के, बहुत सारे सोलर सिस्टम मिलकर के फिर बाद में मिल्की वे बनाते हैं। तो इस तरीके से बोले स्पेसिफिक स्टार फॉर्मेशन के चलते ये एफ आर बी डिटेक्ट हुआ है one nine zero five two zero B. तो एफ आर बी अगर वर्ड लिखा हुआ आ जाए ना तो Fast Radio Burst, इसका मतलब ये हो गया। देखो वैसे देखा जाए तो ये Fast Radio Burst अभी डिटेक्ट हुआ है ना F R B one nine zero five two zero, ये पहले के जो डिटेक्टेड एफ आर बीज थे उनसे थोड़ा सा स्ट्रेंज बिहेवियर शो कर रहा है। और ये क्लेम कौन कर रहा है? यूएसए की नेशनल रेडियो एस्ट्रोनॉमी ऑब्जर्वेटरी के द्वारा ये क्लेम की जा रही है। वैसे साइंटिस्ट जो हैं वो वी एल ए का भी यूज़ करते हैं इन एफ आर बीज को डिटेक्ट करने में। वी एल ए का मतलब हो गया वेरी लार्ज एरे, ये भी एक ऑब्जर्वेटरी ही है, इसके बारे में एक बार ज़रूर पढ़ोगे आप, ठीक है ना, कि इसमें कितने सारे एंटेनाज एक साथ काम करते हैं, फिर सिग्नल्स को डिटेक्ट किया जाता है, जिससे कि हमें आइडिया लगे कि जी वाकई में ब्रह्मांड में, यूनिवर्स में हो क्या रहा है, ठीक है। एफ आर बी एस की अगर बात करें तो एक एफ आर बीज की अगर बात करें तो कुछ कैंडिडेट्स, मतलब कुछ एफ आर बीज से तो यूँ लगता है कि उनका सोर्स जो है वो सुपर डेंस न्यूट्रॉन स्टार होता है। तो मान लो कोई सुपरनोवा हुआ है, सुपरनोवा का मतलब एक ऐसा process जिसमें अगर हम देखें तो ब्रह्मांड में ब्लास्ट होता है जिसमें गजब का फिर एनर्जी जनरेट होती है जिस टाइम पे, ठीक है, तो सुपरनोवा बोल दो, या फिर जो न्यूट्रॉन स्टार होता है उसकी कंडीशन जहां पर उसमें मैग्नेटिक फील्ड बहुत ज़्यादा आ जाए, तो ऐसी कंडीशन में एफ आर बीज का चांस, मतलब फॉर्मेशन का चांस बन जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो एफ आर बीज जो है वो फॉर्म होती है, जिससे देखो वही बात है कि यूनिवर्स में क्या-क्या process चल रहे हैं उनके बारे में आइडिया लगता है, ठीक है। तो एफ आर बी एस के बारे, एफ आर बीज हैं, थोड़ा सा इनको याद रख लेना भाई, आजकल नई रिसर्च के ऊपर क्वेश्चंस बहुत सारे आने लग गए हैं प्रीलिम्स की अगर बात करें तो। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है प्रेसिडेंट के इलेक्शन कैसे होते हैं हमारे यहाँ पे। देखो 18 तारीख डिक्लेयर कर दी गई है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा। इंडिया के फिफ्टींथ प्रेसिडेंट के लिए, प्रेसिडेंट के लिए इलेक्शन होने वाले हैं, कौन बनेगा देखते हैं। आर्टिकल 62 क्लॉज 1 के बेसिस पे इलेक्शन होते हैं, जिसमें ये होता है कि नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में जो करंट प्रेसिडेंट है ना उनका टेन्योर कंप्लीट हो उससे पहले पहले इलेक्शन कंप्लीट हो जाने चाहिए। तो अभी रामनाथ कोविंद जी हैं, इनका टर्म है वो 25 जुलाई 2022 को कंप्लीट हो रहा है, तो 25 जुलाई 2025 से पहले, 2022 से पहले पहले इलेक्शन होने ज़रूरी है, ठीक है। तो ये process रहता है। देखा जाए तो process में क्या मेथड है। सबसे पहली चीज़, प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने के लिए एक इलेक्टोरल कॉलेज तैयार किया जाता है, और उस इलेक्टोरल कॉलेज में कौन मेंबर्स होते हैं? MPs of both houses of parliament, that means Rajya Sabha और लोकसभा के इलेक्टेड मेंबर्स होंगे। ये ध्यान रखना, इलेक्टेड मेंबर्स होंगे, ठीक है, नॉमिनेटेड मेंबर्स नहीं होंगे। प्लस जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं, ठीक है, उनके इलेक्टेड एमएलएज, प्लस दिल्ली और पुदुचेरी, दो ऐसी यूनियन टेरिटरी जिनके पास में लेजिस्लेटिव असेंबली है, वहाँ के भी इलेक्टेड एमएलएज, ये मिलकर के इलेक्टोरल कॉलेज बनाते हैं। इसका मतलब nominated members of Rajya Sabha, Lok Sabha and state legislative assembly या फिर स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के सारे मेंबर्स एलिजिबल नहीं हैं। स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के तो पूरे मेंबर आ जाएंगे, ध्यान रखना, जबकि लोकसभा, राज्यसभा और जो विधानसभा है इनके इलेक्टेड मेंबर्स ही आएंगे, नॉमिनेटेड नहीं आएंगे। तो ये पैराग्राफ आप अच्छे से याद रखोगे। फिर देखो वेटेज इस तरीके से देखा जाता है कि एमएलएज और एमपीज का जो वोट वेटेज है वो कैलकुलेट हो प्रॉपर मैनर में। देखा जाए तो पॉपुलेशन के हिसाब से हर एक स्टेट को वेटेज दिया जाता है। देखो सेंसस कौन सी यूज़ करते हैं पॉपुलेशन को, अगर हम यहाँ पे कंसिडर कर रहे हैं तो सेंसस ऑफ 1971 अभी तक वही चल रहा है, ठीक है। बाकी 2026 में देखते हैं, 2026 तक फिक्स किया हुआ है कि 1971 की जो पॉपुलेशन है उसी के हिसाब से होगा। वैसे तो अमेंडमेंट हुए हैं बीच बीच में, बट वहाँ पर ज़्यादा वेरिएशन किस बेसिस पे हुए हैं, बस इतना ही कि नंबर ऑफ सीट्स तो इंक्रीज होगी नहीं राज्यसभा लोकसभा इनमें या जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं, केवल पॉपुलेशन के हिसाब से रीएडजस्टमेंट किया जाएगा। Numbers of MPs in Rajya Sabha अगर इलेक्टेड एमपीज़ की बात करें तो दो सौ, मतलब 233 हैं, तो वो दो, 233 को रीएडजस्ट ही किया जाएगा कि हाँ जी पॉपुलेशन जो है वो बढ़ गई है, तो सीटें तो 233 ही रहेगी पूरे देश की, पर उनको सेटल करो पूरी पॉपुलेशन को, इस तरीके से है, बाकी सीटें बढ़ाई नहीं गई है। ओवरऑल अगर आप देखें तो 1971 की सेंसस के बेसिस पे इलेक्शन होते हैं किसमें, अभी भी प्रेसिडेंट की इलेक्शन की बात करें तो, ठीक है। अब देखो सबसे पहले तो एमएलएस के वोट की वैल्यू निकाली जाती है, और वो वोट की वैल्यू कैसे कैलकुलेट होती है, उस स्टेट में कितनी पॉपुलेशन है। जैसे यूपी की बात करें तो यूपी में एक एमएलए के वोट की हाईएस्ट वोट वेटेज रहती है, वो वेटेज कितनी है, 208। सबसे कम अगर देखो तो कहाँ की है, सिक्किम, क्योंकि पॉपुलेशन वहाँ की कम है, तो एक एमएलए जब वोट देगा तो उसके वोटों की वेटेज क्या रहेगी, 7। तो ऐसे में यूपी में लगभग 403, मतलब टोटल एमएलएस कितने, 403, तो कंट्रीब्यूशन अगर हो तो देखा जाए तो 208 एक जने का वेटेज है, तो 403 जनों का कितना हो गया, 83,824 वोट्स। इसका मतलब यूपी के पास में कितने वोट्स हैं प्रेसिडेंट इलेक्शन के टाइम पे, 83,824 वोट्स। अब आ जाओ सिक्किम की बात करें, वहाँ 32 एमएलएज हैं, तो सिक्किम के पास में कितने वोट्स हैं, केवल 224 वोट्स। इसका मतलब पॉपुलेशन के हिसाब से वेटेज दिया जाता है, क्योंकि यूपी की आपको पता है 20-25 करोड़ के लगभग पॉपुलेशन है, सिक्किम की लाखों में पॉपुलेशन है, तो कहाँ पर एक एमएलए सिक्किम का और कहाँ पर एक एमएलए यूपी का, दोनों का डिफरेंस होगा कि नहीं, तो रिप्रेजेंटेशन पॉपुलेशन के हिसाब से देखना पड़ेगा, इसलिए ये डिफरेंस है। ओवरऑल अगर देखें तो जितनी भी असेंबलीज हैं उनका अगर वेटेज देखें तो टोटल कितने वोट्स तैयार हो जाएंगे, 5.43 लाख वोट्स। तो ये हो गया एमएलएज की वैल्यू, ठीक है जी, एमएलएज के वोट की वैल्यू। प्लस आप देखो कि एमपीज के लिए भी हमें काम करना है। अब एमपीज भी इसी जनता को रिप्रेजेंट करते हैं जिनको ये टोटल एमएलएस ने रिप्रेजेंटेशन दिया है। भाई एमएलएस कौन है, स्टेट लेवल पे इलेक्टेड इंडिविजुअल्स। एमपीज कौन है, नेशनल लेवल पे इलेक्टेड इंडिविजुअल्स। तो रिप्रेजेंटेशन तो जनता का ही कर रहे हैं ना दोनों। तो ऐसे में एमपीज जो हैं वो देखें तो कितने एमपीज हैं, 776 इलेक्टेड एमपीज की बात कर रहे हैं। 543 तो लोकसभा के इलेक्टेड होते हैं, 233 राज्यसभा के, ऐड कर दो 776 हो गए। अब देखो एक एक एमपी का वोट निकालना है तो टोटल वोट, वोटिंग वेटेज कितना निकला था, 5.43 एमएलएस के लिए और एमपीज के लिए voting weightage overall sum up जो होगा वो सेम ही होगा। क्यों? क्योंकि पूरे देश की पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं विधानसभाओं में एमएलएस और पार्लियामेंट में एमपीज। इसका मतलब लोगों का वेटेज तो दोनों के लिए बराबर होगा कि नहीं। तो ऐसे 5.43 लाख को आप डिवाइड कर दो 776 से, तो एक एमपी के वोट की वैल्यू आ जाएगी, वो हो गई कितनी, 700। अब आप वोटिंग करवा लो। तो ऐसे करके आप देखो कि 5.43 लाख तो वो, वोट वेटेज हो गया एमएलएस का, और 5.43 लाख वोट वेटेज ही हो गया किसका, एमपीज का। टोटल वोट वेटेज कितना हो गया, दस लाख दस लाख छियासी हजार वोट्स हुए कि नहीं। अब आप वोटिंग करवा दो। अब वोटिंग जब करवाओगे तो elected MLAs of all states plus Delhi and Puducherry और MPs of Lok Sabha and Rajya Sabha जो कि इलेक्टेड हैं। अब उनकी वोटिंग करवा दो और उनकी वोटिंग करवाने के बाद में जितनी और उनके स्टेट वाइज उनकी वेटेज से मल्टीप्लाई करके कैलकुलेट कर दो, जिसके पास में भी 50% से ज़्यादा वोट आ गए जिस भी कैंडिडेट के पास में, वो प्रेसिडेंट बन जाएगा। इलेक्शन का मेथड आपको पता होना चाहिए, proportional representation by means of single transferable vote. अब देखो कंपटीशन में कौन है वो देखें। एक तो देखो रूलिंग जो कॉलेशन है एनडीए, जिसमें बीजेपी लीड करती है, तो बीजेपी के पास में अराउंड 42% वेटेज है आराम से, और अलाइज के पास में 6% है, तो एनडीए का ओवरऑल वेटेज 48% है। चाहिए कितना? 50% प्लस 1। अब 50% का जो माजरा है ये कैसे पास हो? तो बीजेपी का विश्वास किस पे है? एक तो वाईएसआरसीपी पे, जिसके पास में 4% वेटेज है, और बीजू जनता दल नवीन पटनायक वाली जो पार्टी है उसके पास में 2.85% है। अब देखने वाली बात है, इन दोनों पार्टीज का सपोर्ट, इन दोनों में से एक का भी मिल गया ना, तो फिर जो एनडीए ग्रुप चाहेगा वो अपने आप अपना प्रेसिडेंट बना देगा, क्योंकि चाहिए कितना? 50% प्लस 1, 4% अगर वाईएसआरसीपी देता है तो 52% हो गया, तो वो जीत गई। इधर 48% में 2.85% ऐड हो गया तो वो 50% तो हो गया, प्लस point five, point eight five percent और हो गया। तो इसका मतलब क्लियर कट ये तो है कि बीजेपी जो चाहेगी वो प्रेसिडेंट बन जाएगा, पर देखने वाली बात है कि कौन सी पार्टी उनका सपोर्ट करती है। अपोजिशन में देखो कांग्रेस तो है ही, कांग्रेस के पास में वेटेज है केवल 13.5%, बाकी अलाइज के पास में 10.5%, तो 24% वेटेज हो गया कांग्रेस और उसके जो यूपीए था उसमें। इसके अलावा डीएमके, शिवसेना, एनसीपी, जेएमएम और छोटी पार्टियां और है, मुस्लिम लीग, वीसी, वीसीके, आरएसपी, एमडीएमके, ये जो है और सपोर्ट कर रही है। तो ओवरऑल देखा जाए तो वेटेज अभी किसके पास में कोalition पॉइंट ऑफ व्यू से? एनडीए के पास में। बाकी कुछ पार्टीज है जैसे Trinamool Congress, Y S R, Y S R C P और बीजू जनता दल, लेफ्ट पार्टीज, ये फ्री हैं, ये प-, किसी भी तरफ जा सकती है, कांग्रेस की तरफ भी जा सकती है, बीजेपी एनडीए की तरफ भी, पर ज़्यादातर चांसेस किसके हैं? एनडीए के, क्योंकि 48% ऑलरेडी केवल 2% की कमी है, कोई सा ही राजी हो जाएगा। ठीक है, वैसे अभी रिसेंट मीटिंग हो चुकी है, तो जहाँ तक है अभी इलेक्शन का रिजल्ट तो क्लियर है, बट हाँ अभी तक कैंडिडेट क्लियर नहीं है कि भाई एनडीए किसको, अ, प्रोजेक्ट कर रहा है और यूपीए किसको प्रोजेक्ट कर रहा है। मतलब कांग्रेस की लीडरशिप में किसकी डिमांड, किसको आगे बढ़ाया जा रहा है कि हाँ जी इसको प्रेसिडेंट बनाओ, और बीजेपी किसको बनाना चाह रही है, नाम अभी क्लियर नहीं है। बाकी हाँ बीजेपी वाले का, अ, बनना चांस पूरा क्लियर है। अब देखो प्रेसिडेंट कौन-कौन बने वो देखते हैं डिटेल में। सबसे पहले उन्नीस सौ बावन के इलेक्शन की बात करें तो इसमें कोई कॉन्टेस्ट तो हुआ नहीं था। बाकी हाँ राजेंद्र प्रसाद जी जो थे उनको लगभग 5,07,400 वोट मिले थे और अपोजिशन में खड़े थे चौधरी हरीराम, उनको केवल उन्नीस सौ चौवन वोट मिले थे, जीत गए थे ये। ठीक है, इनका ये कहना था चौधरी हरीराम जी का कि भाई ऐसे कोई अनअपोज भी प्रेसिडेंट इलेक्ट होता है क्या, डेमोक्रेसी है, इलेक्शन तो होना चाहिए इस तरीके से। बाकी और दूसरे भी कैंडिडेट्स थे, उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया था। 1957 में अगेन राजेंद्र प्रसाद जी, इनको चार लाख उनसठ हज़ार छः सौ अट्ठानवे वोट मिले।
ऑपोजिशन में थे न, नगेंद्र नारायण दास, उनको 2000 वोट मिले थे और चौधरी हरिराम फिर से खड़े हुए थे, उनको छब्बीस सौ बहत्तर वोट मिले थे। तो ऐसे में जीत गए फिर से राजेंद्र प्रसाद जी। फिर आ जाओ एस राधाकृष्णन, कांग्रेस की तरफ से ही फेवर था इनको, ठीक है, और वाइस प्रेसिडेंट थे ये राजेंद्र प्रसाद राजेंद्र प्रसाद जी के टाइम पे। उसी टाइम पर उन्होंने इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया, वोट मिले पाँच लाख तिरपन हज़ार सड़सठ, जीत गए जी। चौधरी हरिराम जी फिर से थे पर रह गए। फिर 1967 में कांग्रेस कैंडिडेट आए आते हैं और जाकिर हुसैन, उनको वोट मिलता है चार लाख इकहत्तर हज़ार दो सौ चौवालीस। वोट याद रखने की जरूरत नहीं है, सीक्वेंस याद रख लेना प्रेसिडेंट की, ठीक है। और उनके ऑपोजिशन में कौन थे? कोटा के सुब्बा राव, ठीक है। के सुब्बा राव उस टाइम के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी थे, रिटायर हो चुके थे उस टाइम पे। तो इस तरीके से फिर आपको पता ही है डॉक्टर राधाकृष्ण सर्वपल्ली हैं, वो बन जाते हैं। फिर बाद में 1969 की सॉरी राधाकृष्ण के बाद में हाँ जाकिर हुसैन बन जाते हैं। फिर 1969 की अगर बात करें तो जाकिर हुसैन क्या है, बीच में उनकी डेथ हो जाती है, ठीक है। फिर उस टाइम पे कंट्रोवर्सी राइज होती है, कैसे कि आर्टिकल 65 क्लॉज 1 हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, वो ये कहता है कि वाइस प्रेसिडेंट जो है वो प्रेसिडेंट की तरह काम करेंगे अगर प्रेसिडेंट की अचानक डेथ हो जाए, ठीक है। तो सीट वैकेंट हो गई तो उस टाइम पे खाली थोड़े ना हो गई। अब देखो नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में तो टेन्योर कंप्लीट होने से पहले, जो टर्म है प्रेसिडेंट की उसकी कंप्लीट होने से पहले इलेक्शन करा रहे हो आप, ठीक है। बट एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी सर्कमस्टांस आ गई कि प्रेसिडेंट की डेथ हो गई, तो आपको एक बार तो वाइस प्रेसिडेंट से काम करवाना पड़ेगा। वाइस प्रेसिडेंट थे वीवी गिरी, तो उन्होंने एक्टिंग प्रेसिडेंट के तौर पे काम करना शुरू किया। फिर उसके बाद में ये था कि भाई अब इलेक्शन होने हैं, इलेक्शन के टाइम पे आप देखो कि उस टाइम पे कांग्रेस दो पार्ट्स में टूटी हुई थी, एक आर एक ओ। अब आर थी वो इंदिरा गांधी की थी, ओ थी वो सिंडिकेट। सिंडिकेट मतलब कांग्रेस के जो वेटरन पुराने जो लीडर्स थे उनकी पार्टी थी। फिर बाद में आमने सामने दो कैंडिडेट, एक तो नीलम संजीवा रेड्डी और एक वीवी गिरी। अब वीवी गिरी को सपोर्ट किसने किया? गांधी ने, ठीक है। और नीलम संजीवा रेड्डी को सपोर्ट किया किसने? सिंडिकेट ने। इलेक्शन होता है, इलेक्शन में पता पड़ता है कि गिरी को तो मिल गया कितना, चार लाख एक हज़ार के लगभग वोट्स, और संजीवा रेड्डी को मिलते हैं तीन लाख तेरह हज़ार। तो कंटेस्ट तो अच्छा था इनका, पर जीत गए कौन? वीवी गिरी। और इस तरीके से वीवी गिरी जो है वो प्रेसिडेंट बन जाते हैं। उन्नीस सौ चौहत्तर में डॉक्टर फ़खरुद्दीन अली, ठीक है, अली अहमद, ये कांग्रेस की तरफ से सपोर्ट मिलता है और इलेक्शन होता है, जीत जाते हैं, ठीक है जी। फ़खरुद्दीन अली जी भी फिर बाद में आगे टाइम बीतता है तो फ़खरुद्दीन अली अहमद जी की डेथ हो जाती है। वाइस प्रेसिडेंट बी डी जत्ती होते हैं, वो एक्टिंग प्रेसिडेंट के तौर पे काम करते हैं। फिर उसके बाद में टाइम बीतने के बाद इलेक्शंस होते हैं, तो इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने वाले कैंडिडेट्स कौन कौन से थे वो आप यहाँ पर देख सकते हो, जिनमें नीलम संजीवा रेड्डी अब की बार प्रेसिडेंट बन जाते हैं, ठीक है। फिर 1982 की बात करें तो ज्ञानी जैल सिंह है, वो इलेक्ट होकर के आते हैं और इनके अगेंस्ट में खड़ा किया जाता है एच आर खन्ना। देखो 1982 का वो टाइम था जब आप देखोगे कि इमरजेंसी के बाद में कांग्रेस के खिलाफ ज़बरदस्त आवाज़ें उठी थी और जनता पार्टी की सरकार दो साल काम करके जा चुकी थी 1977 78, 79, ठीक है, 80 में तो गिरी गई थी सरकार, फिर इंदिरा गांधी दोबारा से आई थी सरकार में, ठीक है ना। तो H R Khanna, H R Khanna वो इंडिविजुअल थे जब 1977 में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के तौर पे एम एच बेग को जब अपॉइंट किया गया था, ठीक है, तो उन, उस टाइम पर एम एच बेग को अपोज किया था, ठीक है ना। तो इस तरीके से एक तो ये मुद्दा था, दूसरा मतलब आप यूँ मानो कि एक तरीके से रिजाइन ही कर दिया था कि बोले कि ये एम एच बेग का अपॉइंटमेंट नहीं होना था, कंट्रोवर्सीज हैं ये सुप्रीम कोर्ट में अपॉइंटमेंट को लेकर के। इसके आगे एच आर खन्ना जो थे, इन्होंने आर्टिकल 21 के इंटरप्रिटेशन को लेकर के अपनी डिसेंट शो की थी कि इमरजेंसी के टाइम के ऊपर टाइम पर आप कैसे सस्पेंड कर सकते हो आर्टिकल 21 को, जबकि इमरजेंसी में आपको पता है ना क्या चीज़ चल रही है अभी स्टेटस। आर्टिकल 20 एंड 21 दोनों को सस्पेंड नहीं किया जा सकता आर्टिकल 352 के बेसिस पे अगर नेशनल इमरजेंसी लगी हुई है तो ये दोनों आर्टिकल्स अपहेल्ड रहेंगे, राइट टू लाइफ और एक इंडिविजुअल को खुद के खिलाफ, मतलब जो कन्विक्शन होता है किसी भी पनिशमेंट किसी भी चीज़ के लिए, तो कन्विक्शन के अगेंस्ट में राइट जो है आर्टिकल 21 में वो, ठीक है जी। 1987 इलेक्शन, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस थे वी आर कृष्ण अय्यर, पुरान फॉर्मर जस्टिस, और इधर वाइस प्रेसिडेंट थे एन आर वेंकटरमन, आर वेंकटरमन जीत जाते हैं। फिर 1992 में कांग्रेस की तरफ से शंकर दयाल शर्मा और दूसरी तरफ सब ऑपोजिशन में थे जॉर्ज गिलबर्ट स्वेल, जीतते हैं कौन? शंकर दयाल शर्मा। चलो जी आगे पहुंच जाओ। फिर 1997 में के आर नारायणन, ऑपोजिशन में कौन थे? ऑपोजिशन में टी एन शेषान, ठीक है, जिन्होंने कोalition पीरियड में ज़बरदस्त तरीके से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को पावरफुल तरीके से इम्पोज किया था, but unfortunately T N Seshan हार जाते हैं और जीतते कौन है? के आर नारायणन जी। फिर आ जाओ 2002 में A P J Abdul Kalam, doctor A P J Abdul Kalam, इनको खुला सपोर्ट मिला था सबकी तरफ से, ठीक है, और अगेंस्ट में कौन खड़े थे? कैप्टन लक्ष्मी सहगल। तो इस तरीके से कलाम जी को तो मिल गए कितने? 9,22,000 वोट, जीत गए इजीली। फिर आ जाओ 2007 में प्रतिभा पाटिल और सामने थे भैरव सिंह शेखावत बीजेपी के, जीत गई कौन? प्रतिभा पाटिल, बन गई सरकार प्रेसिडेंट। 2012 में प्रणब मुखर्जी अगेंस्ट में थे बीजेपी की सपोर्ट के बेसिस पे पीए संगमा, जीते कौन? मुखर्जी जी। फिर 2017 की बात करें तो 2017 में मीरा कुमार जो उस टाइम पे लोकसभा स्पीकर थी, कब? 2012 तक, 2013 तक जो स्पीकर थी यूपीए सेकंड में। उसके बाद में आप देखो ऑपोजिशन में कौन थे? रामनाथ कोविंद जी, जीत गए कोविंद जी 7,02,000 वोट लेकर के। ऐसे करके अभी करंट अब इलेक्शन अब होंगे तब देखते हैं क्या होता है। तो ये पूरा क्रोनोलॉजी भी हमने देख ली, बातों ही बातों में आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल है देखो न्यू कॉर्वेट्स से रिलेटेड है। अभी देखो कल परसों की न्यूज़ थी जो हमने देख ली थी, डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल जिसको चेयर किया जाता है डिफेंस मिनिस्टर के द्वारा, उन्होंने एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी के बेसिस पे लगभग 36,000 करोड़ रुपए का अलोकेशन किया है कि जी नेक्स्ट जनरेशन कॉर्वेट्स हम तैयार करेंगे हमारे नेवी को स्ट्रेंथन करने के लिए। कॉर्वेट इस तरीके के छोटे शिप्स होते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। कॉर्वेट्स बेसिकली क्या होता है? स्मॉल क्लास ऑफ नेवल शिप है, छोटी साइज़ के नेवल शिप होते हैं जो कि बहुत ही क्विक होते हैं। मिसाइल बोट्स भी इनको बोला जाता है, एंटी सबमरीन शिप भी बोला जाता है इनको, और कोस्टल पेट्रोल क्राफ्ट का भी काम करते हैं। That means patrolling भी बहुत स्पीड से करते हैं, मतलब घूमना फिरना, मॉनिटरिंग करना, वो सारी चीज़ें, और फास्ट अटैक भी करते हैं नेवल वेसल्स पे। ठीक है, इंडिया की अगर बात करें इंडियन नेवी के पास में, तो कामोर्ता क्लास के कॉर्वेट्स हमारे पास अवेलेबल हैं। ये छोटे जहाज़ हैं, इनका क्लास कौन सा है? कामोर्ता। प्रोजेक्ट 28 के बेसिस पे ये डेवलप हुआ है, तो प्रोजेक्ट 28 याद रख लेना भाई, ये प्रोजेक्ट्स के नाम आते हैं नेवी में, है ना। तो प्रोजेक्ट 28 कामो ये कामोर्ता क्लास के जो कॉर्वेट्स हैं वो प्रोड्यूस हुए थे। और प्रोडक्शन कहाँ हुआ? Garden Reach Ship Builders and Engineers in Kolkata. Kolkata में ये प्रोडक्शन फैक्ट्री है, ठीक है, गार्डन रीच, यहाँ पर इसका प्रोडक्शन हुआ। चार कामोर्ता क्लास के कॉर्वेट्स हैं, उनकी बात करें तो वो नेवी के पास एक तो आईएनएस कामोर्ता खुद, एक आईएनएस कदमत, एक आईएनएस किल्टान और एक है कवरती। ये चार नाम हैं कॉर्वेट्स के, कॉर्वेट्स के, ठीक है। न्यू जनरेशन कॉर्वेट्स की बात करें तो देखो टोटली इंडिजीनस बनाने की पूरी कोशिश की जा रही है मेक इन इंडिया प्रोग्राम के बेसिस पे, जिसमें कि हमारा प्राइवेट सेक्टर और इंटरनेशनल टेक्नोलॉजी हमारे यहाँ पर आए और मिल करके काम करे। इससे हम सर्विलियंस मिशन है उनको कर सकें, एस्कोर्ट ऑपरेशन कि बड़ा शिप जा रहा है नेवी का तो उसके चारों तरफ जो छोटे छोटे शिप चलते हैं उन्हीं को तो बोलते हैं कॉर्वेट। डेटरेंस कि कोई अटैक करे तो उसको छोटे वाले शिप ही संभाल लें। Surface action operation, search attack, ये सारे काम करना। देखो हमारी गवर्नमेंट के द्वारा एक प्रोग्राम चलाया जा रहा है that is known as SAGAR. SAGAR का मतलब हो गया security and growth for all in the region. और रीजन कौन सा? Indian ocean region. तो बोला हमारे आसपास के एरिया में प्रोटेक्शन देना नेवी के बेसिस पे। इसके अलावा का, ये जो कामोर्ता क्लास है ना कॉर्वेट्स की, इसमें इक्विपमेंट लगे हुए हैं जैसे शिकारी, अजंता, संकेत, कवच, ये हाईली एडवांस्ड इक्विपमेंट्स हैं और इन इक्विपमेंट्स का यूज़ करके ये डिटेक्ट भी करते हैं, अटैक भी करते हैं, डिफेंस भी करते हैं, सारा काम करते हैं। तो ये जरूर याद रख लेना, रिसेंटली नाम थे शिकारी, अजंता, संकेत, कवच, ये क्या थे तो बता देना भाई कि कॉर्वेट जो नेवल शिप्स हैं उनमें ये highly indigenous indigenous developed equipments हैं जो कि जहाज़ों में लगे हुए हैं नेवी में। ठीक है, आगे चलते हैं। फिर ये बॉन्ड यील्ड से रिलेटेड आर्टिकल है। देखो Bond Yielding राइज हो रही है, इसके बारे में हमने पहले बात कर ली थी कि सात परसेंट से भी ज़्यादा जा चुका है, साढ़े सात परसेंट तक पहुंच गई है, जो गवर्नमेंट के द्वारा दस साल के लिए बॉन्ड्स रिलीज़ किए जाते हैं। बॉन्ड बेसिकली देखो डेट इंस्ट्रूमेंट होते हैं, इसका मतलब क्या हो गया, उधार लेने की व्यवस्था है ये। ठीक है, जैसे मान लो गवर्नमेंट को पैसा चाहिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को पैसा चाहिए आने वाले दस सालों के लिए कि भाई यहाँ पच्चीस छब्बीस करोड़ रुपये या पच्चीस छब्बीस हज़ार करोड़ रुपए की व्यवस्था कर लो, या फिर दो चार लाख करोड़ रुपए की व्यवस्था कर लो। तो ऐसी व्यवस्था में वो क्या करते हैं, आरबीआई के थ्रू कागज़ इशू करते हैं।
ऑथराइज्ड डॉक्यूमेंट जिनको हम बॉन्ड्स बोलते हैं, उन पर लिख देते हैं कि हाँ जी इतना रुपया का ये इस कागज़ की वैल्यू है और इस कागज़ को जो भी लेगा उसको गवर्नमेंट इतना परसेंट इंटरेस्ट रेट दे देगा। ऐसे ऐसे करके गवर्नमेंट बेचती है, आरबीआई उसका दलाल बन जाता है गवर्नमेंट का और बेचता है। अब देखो जी, लोगों के पास में जिनके पास पैसा है वो तो इन्वेस्ट करते हैं और वो यही देखते हैं कि हमें रिटर्न अच्छा कब मिल रहा है। अब यहाँ पर हम पॉइंट क्या कर रहे हैं कि 10 साल के जो गवर्नमेंट के बॉन्ड्स हैं उनकी यील्डिंग राइज हो रही है। यील्डिंग का मतलब कि जो भी इन्वेस्ट करेगा ना उसको उपज अच्छी मिलेगी। अब आप देखो कि साढ़े सात परसेंट की उपज मिल रही है, इसका मतलब अगर कोई इन्वेस्टर सौ रुपये का बॉन्ड खरीदेगा ना उसको साढ़े सात रुपये तो टपाक से मिल जाएंगे। अब आप बोलो इन्वेस्टर अट्रैक्ट होंगे कि नहीं इस तरफ। एक तो हो गया ये। अब इसमें गवर्नमेंट ने उधार लिया ना। दूसरी तरफ अब इधर देखें तो एक प्राइवेट सेक्टर कंपनी भी चाह रही है उधार लेना मार्केट से। अब प्राइवेट सेक्टर कंपनी भी इसी तरीके से मार्केट में उतारेगी प्रोडक्ट को। अब प्रोडक्ट को उतार मतलब अपने बॉन्ड को, क्योंकि उनको भी पैसा चाहिए अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए। अब गवर्नमेंट अगर इस तरीके से साढ़े सात परसेंट तक अगर इंटरेस्ट दे रही है या फिर साढ़े सात परसेंट तक का यील्डिंग दे रही है अपने बॉन्ड पे, तो फिर प्राइवेट सेक्टर पे दबाव बनेगा कि नहीं, उनको भी ज़्यादा प्रेशर फील करना पड़ेगा, तब जा कर के इन्वेस्टर उनकी तरफ अट्रैक्ट होंगे। भाई सीधी सी बात है, एक बंदा गवर्नमेंट के बॉन्ड में इन्वेस्ट करे तो साढ़े सात परसेंट का यील्ड मिल रहा है और प्राइवेट के में इन्वेस्ट करे तो साढ़े सात का है, तो वो किस में इन्वेस्ट करेगा? गवर्नमेंट के में। क्यों? कॉन्फिडेंस है गवर्नमेंट बर्बाद नहीं होगी, प्राइवेट कंपनी तो पता नहीं भाग जाए, है ना। तो इस केस में प्राइवेट वालों पे प्रेशर आ जाता है, तो प्राइवेट वालों की यील्डिंग और ज़्यादा बढ़ानी पड़ती है। तो ऐसे में प्राइवेट कंपनियों को परेशानी होती है। तभी तो बोलते हैं ना कि गवर्नमेंट अगर मार्केट से ज़्यादा उधार लेगी तो क्राउड आउट कर देगी प्राइवेट सेक्टर को। क्राउड आउट मतलब उधार ही नहीं ले सकते अभी। तो ये तो होता है देखो डेट मार्केट, उधार लेना, एक वक्त के बाद में रिटर्न कर देना। अब एक इन्वेस्टमेंट सेगमेंट होता है that is equity market. Equity market में क्या होता है कि कंपनी होती है वो अपनी वैल्यू को एक हद तक पब्लिक के लिए ओपन कर देती है कि हाँ भाई पब्लिक इन्वेस्टर हैं जिनके पास पैसा है, जो खुद तो बड़ी कंपनी नहीं खोल सकते पर वो इच्छा रखते हैं कि बड़ी कंपनी में हमारे भी शेयर्स हों जिससे कि हम थोड़े से बेनिफिट कमाएं। तो वो शेयर मार्केट वाला सिस्टम होता है ना, वो इक्विटी वाला होता है। इसमें क्या होता है, एक बंदा इन्वेस्ट करता है ना पैसा, वो पैसा कंपनी को देता है पर वो एक हक के तौर पे देता है। अब जिसका हक बन गया तो भाई वहां पर वो ब्याज की इच्छा नहीं रखेगा, उसको मिलता है डिविडेंड कि कंपनी ने कितना मुनाफा कमाया, और जितना मुनाफा कमाया जाएगा उतना उनके जो मालिक हैं, उन मालिकों में छोटे मोटे शेयर होल्डर्स भी आते हैं, उनके अकाउंट में पहुंच जाएगा मंथली बेसिस पे, एनुअल बेसिस पे, जो भी उनका रहता है फिक्स। तो ऐसे में इक्विटी मार्केट को लॉस हो जाएगा। कारण कि आप देखो इधर डेट मार्केट में जब अच्छा खासा रिटर्न मिल रहा है और इसमें पैसा जो है वो लगा दिया, वो पैसा आपका जैसे ही ये बॉन्ड मैच्योर होगा रिटर्न मिलेगा, तो एक इन्वेस्टर क्यों इक्विटी में जाएगा? तो इस तरीके से प्राइवेट सेक्टर में जो कंपनीज हैं उनको प्रॉब्लम आने लग जाती है। पहला नुकसान तो हो गया था बॉन्ड वाला, और दूसरा नुकसान हो गया इक्विटी वाला कि लोग जल्दी से अब इक्विटी की बजाय इन्वेस्ट करेंगे डेट इंस्ट्रूमेंट में, बॉन्ड खरीदेंगे।
ठीक है जी। तो इस तरीके से इक्विटी से पैसा निकल करके बॉन्ड की तरफ जाना शुरू हो जाता है, जो कि प्रोडक्टिविटी पॉइंट ऑफ व्यू से ठीक नहीं रहता। क्यों? क्योंकि एक बंदा जो इक्विटी मार्केट में इन्वेस्ट करेगा वो पैसा जल्दी से नहीं निकालेगा, और कंपनी अगर नुकसान, बंदा ये नहीं कह सकता कि जी मुझे तो मेरा परसेंटेज फिक्स दो, क्योंकि अब मालिक है तो मालिक तो नुकसान में भी बराबर का हकदार है, फायदे में भी बराबर का हकदार है, वो वाली चीज़ होगी। जबकि डेट में क्या है, चाहे कंपनी बर्बाद हो चाहे तिरे चाहे कुछ भी करे, भाई मुझे तो मेरा साढ़े सात परसेंट दे दो, आप जानो आपका काम जाने, मुझे कोई लेन देन नहीं है। तो ऐसे में डेट इंस्ट्रूमेंट थोड़ा सा इस तरीके की परिस्थितियों में सेफ और अच्छा खासा रिटर्न देने वाला हुआ कि नहीं, इसलिए Bond Yielding जो है वो न्यू इन्वेस्टर्स के लिए अच्छी रहती है। पर वहीं पर नुकसान हो जाता है एक तो गवर्नमेंट को, क्योंकि गवर्नमेंट को फिर जहां सौ रुपये लेने में पहले पाँच पाँच परसेंट की यील्डिंग देनी पड़ रही थी, वहां साढ़े सात रुपये, साढ़े सात परसेंट देने पड़ेंगे, तो नुकसान तो हुआ ही है ना। तो गवर्नमेंट को भी उधार लेने में प्रॉब्लम आती है, प्राइवेट सेक्टर को भी प्रॉब्लम आती है। अच्छा, दूसरी प्रॉब्लम और क्या आती है प्राइवेट सेक्टर के में कि एक तो इक्विटी से पैसा निकाल करके लोग किस में लगा देते हैं, बॉन्ड्स में, डेट वाले में। दूसरा ये प्रॉब्लम आ जाती है कि जब Bond Yielding बढ़ गई और एक कंपनी ने पैसा उधार लिया मार्केट में बॉन्ड इशू करके और Bond Yielding बढ़ गई, तो इसका मतलब उस बॉन्ड की सर्विस करने के लिए उस कंपनी को पैसा ज़्यादा देना पड़ेगा कि नहीं। भाई पहले तो पाँच रुपये में काम होता था, अब साढ़े सात रुपये अगर वो कंपनी पे करेगी तो कंपनी के मुनाफे में भी तो नुकसान हो गया ना। तो इस तरीके से Bond Yielding इकोनॉमी के लिए ज़्यादा अच्छी बात नहीं है, ठीक है। इसके अलावा देखा जाए जो बंदे जिन्होंने पुराने बॉन्ड्स में इन्वेस्ट कर रखा, एक चीज़ ध्यान रखना, बॉन्ड यील्ड का नए इन्वेस्टर्स को तो फायदा होता है और पुराने जो इन्वेस्टर हैं या जो पुराने बॉन्ड होल्डर हैं उनको नुकसान होगा। कैसे? मान लो बॉन्ड आज अगर गवर्नमेंट इशू कर रही है और Bond Yielding ज़्यादा हो गई तो इसका मतलब गवर्नमेंट को ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा इन्वेस्टर को। इसका मतलब गवर्नमेंट बॉन्ड होल्डर है, अब इन्वेस्टर को बॉन्ड वो देगी तो गवर्नमेंट को ज़्यादा पैसा देना पड़ रहा है कि नहीं, इन्वेस्टर के इन्वेस्टर के हाथों में पैसा देना पड़ रहा है। अब आप देखो आज के तीन साल पहले की पोजीशन हम कैलकुलेट करते हैं। गवर्नमेंट ने बॉन्ड इशू किए, उस टाइम पर Bond Yielding चल रही थी मान लो तीन परसेंट या चार परसेंट, तो गवर्नमेंट को उधार लेने में जोर नहीं आया और इन्वेस्टर ने भी इन्वेस्ट कर दिया कि जी चलो ठीक है सौ रुपये पे चार रुपये तो कमा लेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, इन्वेस्टर ने लगा दिए पैसे। अब उस इन्वेस्टर के पास में पैसा है, कब तक गवर्नमेंट ने वो जो बॉन्ड इशू किए थे ना, गवर्नमेंट सिक्योरिटी जिसको हम बोल रहे हैं, वो थी दस साल के टेन्योर की। अब बात आ गई कि अभी तो चार साल दो साल पहले, तीन साल पहले बॉन्ड इशू किए थे, इन्वेस्टर ने खरीद लिए, दस साल तक, दस साल तक मैच्योरिटी होगी। अब गवर्नमेंट से अगर वो जल्दबाजी में पैसा रिटर्न लेने की कोशिश करेगा तो गवर्नमेंट वहाँ आनाकानी करेगी या पैसा काट के देगी फिर, तो वो जल्दी से पैसा रिडीम नहीं करेगा। अब बात आ जाती है कि दो साल बाद की आज की परिस्थिति, Bond Yielding हो गई साढ़े सात परसेंट, लिया कितने में था चार परसेंट, साढ़े तीन परसेंट का हुआ कि नहीं राइज। अब ये बंदा, इसको पैसे की ज़रूरत पड़ गई, जिसने दो साल पहले इन्वेस्ट किया था, जिसके हाथ में आज बॉन्ड है। अब बताओ वो अगर मार्केट में इन्वेस्ट इन्वेस्टर्स को दे कि भाई ठीक है तुम ले लो रे यार ये बॉन्ड, ये मैच्योर हो जाएगा आज के आठ साल बाद में, ठीक है, दस साल का टाइम था, दो साल पहले खरीदा, आठ साल बच गए, बोला आठ साल बाद मैच्योर, कितना नुकसान में चला गया, साढ़े तीन रुपये नुकसान में चला गया। तो बॉन्ड होल्डर है ना, उसको नुकसान होता है जब भी Bond Yielding राइज होती है। इसका मतलब एग्जिस्टिंग बॉन्ड होल्डर्स है ना, वो फिर कोशिश करते हैं जैसे ही ये थोड़ा सा इंटरेस्ट रेट और ये राइज होती है ना, तो वो निकाल देते हैं, बोले ठीक है ठीक है निकालो निकालो। क्योंकि होता क्या है, इंटरेस्ट रेट राइज होने की वजह से मार्केट में एक इम्पल्स क्रिएट होता है, जिसकी वजह से राइज पे राइज होता चला जाता है और उसी का नुकसान फिर बाद में ओवरऑल इकोनॉमी को भी देखने को मिलता है। ठीक है, तो ये इक्वेशन थी, बड़ी कॉम्प्लेक्स रहती है। ओके, आगे चलते हैं। प्रेसिडेंट के इलेक्शन से रिलेटेड हमने ऑलरेडी बात कर ली है पूरी डिटेल में। ठीक है, पंद्रहवें प्रेसिडेंट के इलेक्शन की बात चल रही है और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने डेट्स भी अनाउंस कर दी है। ठीक है, इक्कीस जु, इक्कीस जुलाई को रिजल्ट आ जाएगा, अट्ठारह जुलाई को इलेक्शंस होने वाले हैं। ठीक है, दूसरा ये जो इधर पावर मिनिस्ट्री के द्वारा बैंकों पर दबाव बनाया जा रहा है कि भाई कुछ भी हो, पावर जनरेशन कंपनीज हैं उनको आप लोन दो। बैंक बैंकों ने क्या कह दिया कि बात ऐसी है साहब, इन्होंने लोन पहले ले रखा है पर लोन रिटर्न ही नहीं दिया तो हम कैसे उधार दे दें इनको, ये बर्बाद पड़ी हैं कंपनियां, बोले पहले वो रिटर्न कराओ। इस तरीके से इशू अटका हुआ पड़ा है। जैसे हमने सुबह इस इस चीज़ को डिटेल में देख लिया था कि कैसे बैंकों को राज़ी किया जा रहा है गवर्नमेंट के द्वारा कि जी आप लोन दो, जिससे कि लोन लेकर के वो काम कर पाएँ। बट वो लोन देने से पहले हज़ार बार सोचते हैं भाई लोगों का पैसा है। इसके अलावा एंटी इस्लामिक रिमार्क जो अभी चल रहा है उसको लेकर के पाकिस्तान और बहुत सारे कंट्रीज़ ने अपने अपने स्टेटमेंट दिए। मालदीव्स की तरफ से एक स्टेटमेंट आया है जिसमें मालदीव्स की तरफ से जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है ना यूएन में, उन्होंने ये कहा कि इस्लामोफोबिया को लेकर के जो एक सोशल मीडिया पे मोमेंट चल रहा है इंडिया में, इस्लाम को लेकर के जो डर है उसको लेकर के, तो बोले उस चीज़ को अगर हम हाईलाइट करें, ये कहें कि इंडिया में जो भी हो रहा है गलत हो रहा है, इंडिया को सिरे से खारिज करें या उसको काउंटर करें, तो बोलो वो बात ठीक नहीं है। कारण कि साउथ एशिया में रिलीजियस हार्मनी को हम बिल्कुल भी अंडरमाइन नहीं कर सकते। मल्टी रिलीजियस सोसाइटी है साउथ एशिया। इस केस में इस्लाम के लिए अगर कोई कमेंट करता है सोशल मीडिया पे, इसका मतलब ये नहीं है कि इंडिया के जो लगभग 130 करोड़ लोग हैं उनकी सोच है ये, वो कुछ लोगों की सोच है तो वो कोई इशू नहीं है, सबको freedom of speech and expression का वो राइट है। इस तरीके से मालदीव्स ने अपनी तरफ से ये स्टेटमेंट दिया है। ठीक है जी, जो कि अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। आगे चलें, फिर अगली न्यूज़ यहाँ पर आप देख सकते हो कि बायोटेक इकोनॉमी की बात करें तो पिछले आठ सालों में आठ गुना बढ़ गई है। दस बिलियन डॉलर की थी, अस्सी बिलियन डॉलर तक पहुंच चुकी है और गवर्नमेंट जो है वो लगातार एक्सपेंड करना चाह रही है बायोटेक्नोलॉजी बेस को, ठीक है जी। इसके अलावा देखो डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा एक इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश किया गया था आज के दस साल पहले, जिसका नाम है biotechnology industry research assistance council BIRAC. उसके दस साल हो गए, ऐसे में उसको भी सेलिब्रेट किया जा रहा है, ठीक है। इसके अलावा कल यूएसए के रिप्रेजेंटेटिव ने क्या कहा था कि जी एलएसी के अक्रॉस चाइना लगातार इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहा है जो कि इंडिया के लिए बहुत ज़्यादा घातक है। तो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर ने भी अपनी तरफ से स्टेटमेंट दे दिया कि जी हम ऑब्जर्व कर रहे हैं इन चीज़ों को। और अभी देखा जाए तो working mechanism for consultation and coordination on India China border affairs WMCC की मीटिंग होने वाली है, पिछले हफ्ते हो गई है, अब सिक्सटीन्थ राउंड की मीटिंग होने वाली है, क्योंकि अभी तक भी कई स्टैंड पॉइंट्स ऐसे हैं जहां पर आमने सामने खड़ी है इंडिया की और चाइना की मिलिट्री। वैसे हमने देख लिया था कि पेंगोंग शो में इलीगली ऑक्यूपाइड एरिया में चाइना ने दो ब्रिज कंस्ट्रक्ट कर लिए हैं, जो कि हमने प्रीवियस वीडियोस में देख लिए हैं। वर्ल्ड पेज पे अगर देखें तो इंटरनेशनल एटॉमिक एजेंसी जो है, ठीक है, IAEA, उसके द्वारा ये स्टेटमेंट दिए हैं कि ईरान में जो न्यूक्लियर फैसिलिटी है वहाँ पर हमने सीसीटीवी कैमरास इंस्टॉल किए थे, उनमें से कैमरास को हटा दिया गया है ईरान के द्वारा। तो बोले ये अपने आप में गलत बात है, ये एक्शन गलत है। तो डायरेक्टर जनरल ऑफ IAEA ने क्या कहा कि भाई अगर आप न्यूक्लियर डील साइन करना चाह रहे हो, ईरान को बोला है वेस्टर्न कंट्रीज़ के साथ में, तो ऐसे में इस तरीके की एक्टिविटीज़ उस न्यूक्लियर डील को फाइनल नहीं होने देगी। और इसराइल ने इस पर्टिकुलर कदम को प्रमोट करने की कोशिश, क्योंकि इसराइल बिल्कुल भी खुश नहीं है कि न्यूक्लियर डील साइन करे वेस्टर्न कंट्रीज, जिनमें यूएस और European countries plus Iran. Russia तो देखो थोड़ा सा एक्सक्लूड हो गया, कारण क्या है पता है इसको, क्योंकि अभी ये यूक्रेन में लड़ाई चल रही है, ठीक है। तो इस तरीके से IAEA के बारे में एक बार ज़रूर पढ़ लेना भाई, और इंडिया से के कंटेक्स्ट में अगर कोई स्टेटमेंट पहले का आया हुआ हो थोड़ी डिटेल और निकाल लेना, ठीक है जी। आगे देखो, हमारे पड़ोसी दो इकोनॉमीज बिल्कुल बर्बाद पड़ोसी, एक है श्रीलंका। श्रीलंका ने इंडिया, चाइना और वेस्ट एशिया से रिक्वेस्ट की है कि भाई पैसा और दो हमें, जिससे कि हम इस क्राइसिस से बाहर निकल सकें, ठीक है। वैसे इंडिया की तरफ से देखो ऑलरेडी असिस्टेंस दी जा चुकी है लगभग ढाई बिलियन डॉलर्स की, ठीक है, इस साल के अंदर अंदर, ठीक है। और बाकी और एक्सपेक्टेशन है कि हाँ एसेंशियल जो भी रिक्वायरमेंट है उनकी वो प्रोवाइड की जाए श्रीलंकन लोगों को। दूसरा अगर देखें तो Electricity investment point of view से रिन्यूएबल एनर्जी डील हो रखी है अडानी ग्रुप की और श्रीलंका की, वहाँ की जो सिस्टम, वहाँ का जो इस्टेब्लिशमेंट है उसके साथ में, तो उस प्रोजेक्ट पर भी कहीं ना कहीं एक इम्पैक्ट बन रहा है। इसके अलावा पाकिस्तान एक और इकोनॉमी जो कि बहुत बुरे तरीके से क्राइसिस में चल रही है, बर्बाद हो रही है। तो बात ऐसी है कि आईएमएफ के पास में पाकिस्तान गया हुआ है पैसे लेने के लिए। तो पाकिस्तान को क्या कहा आईएमएफ ने कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के तहत जो आपने एनर्जी डील्स कर रखी है ना चाइना के साथ में, चाइनीज़ कंपनीज के साथ में, बोला उन डील्स को रिव्यू करो, रीनेगोशिएट करो, जिसमें आप उनको लगभग 300 बिलियन डॉलर रुपीज़ का डील जो कर रहे हो ना, पहले एक बार उसको बोले रिव्यू करो एक बार। और पाकिस्तान के लिए सरदर्दी हो गई अब, क्योंकि पाकिस्तान को पैसे की ज़रूरत है। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर की अगर ये डील को रिव्यू करे तो रिव्यू करने में चाइना क्या एक्शन लेगा वो देखने वाली बात है, क्योंकि चाइना की सपोर्ट के बेसिस पे ही पाकिस्तान की इकोनॉमी में कुछ ना कुछ हो रहा है और चाइना ही वहाँ पर, चाइनीज़ कंपनीज ही वहाँ पर पैसा मांगती हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान बिल्कुल बर्बाद हो रखा है। ये दोनों कंट्रीज ऐसे हैं जहाँ पर बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के बेसिस पे दोनों ने अच्छा पार्टिसिपेशन लिया था। आ जाओ थाईलैंड में क्या हो रहा है। थाईलैंड में एश, ये थाईलैंड जो है एशिया का पहला कंट्री बन गया जहां पर मैरिजुआना को लीगल कंसिडर कर दिया गया है। मैरिजुआना जिसको हम गांजा बोलते हैं, कैनेबीज भी बोला जाता है। तो ऐसे में वर्ल्ड के तीन कंट्रीज हो गए जहां पर लीगली रिक्रिएशनल मैरिजुआना को अलाउ कर दिया गया है। इसका मतलब हो गया कि पब्लिक प्लेसेस को तो छोड़ो और बाकी जैसे होता है ना बार वार टाइप, इस तरीके के सेटलमेंट में कोई जाकर के अगर नशा करके एंजॉय करना चाहता है तो थाईलैंड में अलाउ कर दिया। दो कंट्रीज कौन है जो ऑलरेडी अलाउ कर चुके हैं, उरुग्वे और Canada. Uruguay South American, Canada North American country, ठीक है। और थाईलैंड की अगर बात करें तो थाईलैंड के साथ में अगर म्यांमार को ऐड कर दो और लाओस को ऐड कर दो तो ये तीनों कंट्रीज मिलकर के बन जाते हैं क्या, गोल्डन ट्रायंगल, जो आपके सामने स्क्रीन पर है। अब ये वीडियो कभी भी टर्मिनेट हो सकती है तो आप खुद से देख लेना फिर, ठीक है। तो इसमें म्यांमार हो गया, इधर थाईलैंड हो गया, इधर लाओस हो गया। ओके, आगे चलते हैं। इकोनॉमी पेज पे एक न्यूज़ है, वो ये कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 में एक सेक्शन हुआ करता था, सेक्शन 66A, उसको 2015 में श्रेया सिंघल केस में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया गया था। उसमें प्रोविजन क्या था कि अगर कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ऐसा कंटेंट शेयर कर दे जो कि कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है तो स्टेट उस पर एक्शन ले सकता है, स्टेट मतलब गवर्नमेंट। तो ऐसे में गवर्नमेंट ने आर्टिकल 19 क्लॉज 2 जिसमें रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस लगाई जाती है freedom of speech and expression पे, उसको यूज़ करते हुए बहुत सारे एक्शन लिए थे। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ने यह कह दिया कि freedom of speech and expression को कर्ब करने के लिए स्टेट इस पर्टिकुलर सेक्शन 66A को इलीगल अनकॉन्स्टिट्यूशनल मैनर में यूज़ करती है, तो इसको हम स्क्रैप करते हैं।
अब इंडिया क्या कर रहा है, इसी सेक्शन 66 ए के प्रोविजन को यूनाइटेड नेशन में भी लाने की कोशिश कर रहा है इंडिया, जिसमें अभी तक तो किसी भी कंट्री ने सपोर्ट नहीं दिया। सबका एक ही कहना है कि जी ये तो freedom of speech and expression के अगेंस्ट जाने वाली बात है। तो ये है मुद्दा, यहाँ पर पढ़ लेना, शेयर।